हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करेंगे MTAR Technology Ltd की। सबसे पहले तो हम यहाँ पर देखते हैं कि आज ये शेयर कहाँ पर भागा था। आज ये शेयर लगभग ऊपर गया, ओपन ही ये पर ऊपर होता हुआ नजर आया और 2428 के आसपास, 2440 का हाई बनाने के बाद ये शेयर गिरता हुआ नजर आया और यहाँ पर 2300 के आसपास ये बंद होता हुआ नजर आ रहा है। तो एक अच्छी खासी अमाउंट यहाँ पर ऊपर के लेवल पे आपको फंसा के यहाँ पर ले गई। और भगाने के पीछे का रीजन क्या था? कल का चंद्रयान थ्री, कि जो चंद्रयान थ्री यहाँ पर लॉन्च हुआ था, ओके, उसकी एक सक्सेसफुल लॉन्चिंग की वजह से MTAR Technology को भगाया गया। ओके, और ये कंपनी कहीं ना कहीं ISRO से रिलेटेड यहाँ पर काम करती हुई नजर आती है, मतलब क्लाइंट है और एरोस्पेस और डिफेंस वगैरह और इंजीनियरिंग से रिलेटेड काम करती है। इस वजह से इसे यहाँ पर पंप अप किया गया है। क्या शेयर बेकार है, क्या लोग यहाँ पर ऊपर के लेवल पे फंस गए हैं और क्या कितना ये शेयर भागता हुआ नजर आएगा, ये सभी क्वेश्चनों के आंसर मैं आपको आज यहाँ पर देता हुआ नजर आऊंगा। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, सबसे पहले हम देख लेते हैं क्या MTAR से रिलेटेड हमने बातें करी है, क्या हमने इस शेयर से रिलेटेड कभी वीडियो बनाई है। तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कि MTAR से रिलेटेड यहाँ पर वीडियो हमने एक बार नहीं काफी बार बनाई है। नौ महीने पहले यहाँ पर आप देखोगे तो मैंने आपको टारगेट दिया था कि टारगेट पच्चीस सौ रुपये। नौ महीने पहले जब ये शेयर था तो नौ महीने यहाँ पर ऐसे आप काउंट करोगे तो लगभग दिसंबर की बात चल रही है, दिसंबर 2022 की। तो ये शेयर इस प्राइस के आसपास था जब ये शेयर कहाँ पर चल रहा था, लगभग पंद्रह सौ रुपये के आसपास ये शेयर चलता हुआ नजर आ रहा था। मैंने तब ये वीडियो बनाई थी और आपको बताया था। तो पंद्रह सौ रुपये से पच्चीस सौ का टारगेट दिया था, चौबीस सौ पचास तो आज ही होता हुआ नजर आया। तो ऑलमोस्ट टारगेट क्या हो गया, यहाँ पर हिट होता हुआ नजर आया। पहली बात, क्या इससे पहले और वीडियो बनाई है? डेफिनेटली यहाँ पर आप देखोगे दो साल पहले भी यहाँ पर वीडियो बनाई थी, ओके, और उस टाइम जब वीडियो बनाई थी तब भी हमने यहाँ पर अच्छे रिटर्न यहाँ पर अर्न किए थे और ऊपर के लेवल पे हम निकले भी थे, ठीक है, सक्सेसफुली यहाँ पर निकले थे। चीजें नीचे फिर उसके बाद गिरी थी और फिर जब भागती हुई नजर आई फिर दोबारा बना दी। तो इसी को कहते हैं सही टाइम पे एंट्री, सही टाइम पे एग्जिट, फिर एंट्री फिर एग्जिट, उसे आप करते रहोगे, अच्छा खासा पैसा बनाते हुए नजर आओगे। तो इसी स्किल को अगर सीखना चाहते हो और यहाँ पर आप चाहते हो कि ये चीजें आप भी सीख पाओ कि कब शेयर को लेना है, कब बेचना है, कब शेयर भागता है, कब शेयर गिरता है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले तो वीडियोस देखो, सीखो, और बट उससे भी ज़्यादा है हमारा कोर्स। ये ये विद एक्सपीरियंस ये शेयर कोर्स बनाया गया है। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, इन नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, किस तरीके से काम करती है चीज़ें, ओके, वो चीज़ें आपको समझ में आएगी। बीस हज़ार रुपये का कोर्स है, ओके। ये कोर्स की कीमत अगर मैं बाहर अगर यहाँ पर देखूं तो लगभग दो तीन लाख रुपए में किया जाता है, बट बीस हजार रुपए में आपको पूरा कोर्स सिखा रहा हूँ, वन टू वन कोर्स सिखा रहा हूँ, लाइव यहाँ पर क्लासेस चलेगी, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग होगी और कोर्स को करने के बाद दुनिया की किसी मार्केट में काम करिएगा, ट्रेडिंग, स्विंग, इन्वेस्टमेंट, हमेशा पैसा बनेगा और अच्छा पैसा यहाँ पर बनता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा WhatsApp group है, नंबर पे कांटेक्ट करो, बारह सौ रुपये पर मंथ दे के आप यहाँ पर ग्रुप में ऐड हो सकते हो। और अगर किसी को साथ में काम करना है तो इन्हीं नंबरों पे क्या करिए, कॉन्टैक्ट करिए, साथ में काम करिए। ओके, आपको चीजें ऑटोमेटिकली समझ में आएगी कि किस तरीके से काम करती हुई नजर आती है और अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पर अर्न करते हुए नजर आएंगे। तो MTAR Technology की बात करें तो वो was established in nineteen seventy. It is the business of manufacturing various uh, machine equipment, assembling, sub-assembling and space uh, spare parts of the energy, nuclear, space, aerospace, defense and other engineering industry. तो कंपनी क्या है, एक पूरा डाइवर्सिफाइड यहाँ पर इनका बिजनेस मॉडल है, हर सेगमेंट में यहाँ पर काम करती हुई नजर आ रही है। यहाँ पर बात करें तो लगभग न्यूक्लियर सेगमेंट से फोर्टीन परसेंट के और अलग अलग सेगमेंट से इनके अच्छे अच्छे रेवेन्यू आते हुए दिखाई देते हैं। यहाँ पर आप जाइए तो इनके क्लाइंट्स पता चल जाएगी कि इनके क्लाइंट्स किस कौन कौन से हैं। <clears throat> एक मिनट दीजिए तो मैं आपको बता देता हूँ, जैसे सिविल न्यूक्लियर या सेक्टर हो गया, ठीक है, डिकेड ऑफ पार्टनरशिप विद अनकॉन्ट, यहाँ पर देखिए कंपनीज दे रखी है, ISRO, देखिए ट्रस्टेड पार्टनर कौन है, ISRO, जो मैं आपको बता ही रहा था कि ISRO ने यहाँ पर कमाल करके दिखाया, इस वजह से यहाँ पर इस शेयर को भगाया गया, पंप करते हुए नजर आया। इसके अलावा भा, Bhavini, okay, I G C A R, okay, D A E, N P C I L, B A R C, E C I L, nuclear fuel complex, okay, ISRO, L P C, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर ये सारी ISRO से related company, Tata, Rafale, okay, Rafale जो यहाँ पर फ्रांस की कंपनी है, कॉलिन एरोस्पेस, थाईलैंड, एलिन एरोस्पेस, तो सारी देखिए डिफेंस की कंपनी की बात करें तो हमारी जैसे हाल बी डी एल और ये जितनी भी है, डी आर डी ओ, सबके साथ ये कंपनी क्या कर रही है, काम करती हुई नजर आ रही है। तो क्या नजर आता है, अच्छी खासी कंपनी नजर आती है, काफी एक्सपीरियंस कंपनी है, काफी अच्छा सेगमेंट है। बिजनेस मॉडल देखोगे तो बिजनेस मॉडल भी आप देख सकते हो कि कंपनी यहाँ पर किस तरीके से अच्छा काम, और सारे के सारे डिफेंस चलता हुआ नजर आ रहा है, यहाँ पर एरोस्पेस चलता हुआ नजर आ रहा है, तो कंपनी क्या है, अच्छी खासी नजर आती है। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं हाल के साथ कंपनी काम कर रही है, तो ऑब्वियसली बात है अच्छा शेयर है, स्मॉल कैप शेयर है, सात सौ सात हजार नाइन्टी टू, सात हजार बानवे करोड़ रुपए की मार्केट कैप है। तो जब इसकी बात करूं तो याद रखिएगा शेयर जब भागेगा तो अच्छा भागेगा, गिरेगा तो उसी तरीके से गिरता हुआ नजर आएगा। 66 का पी है, इंडस्ट्री का भी 41 का है, तो कहीं ना कहीं महंगा नजर आता है, बट पी के बेस पे काम नहीं करना होता, मैं हमेशा बात करता हूँ। आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक है, डेट 23% का डेट है, थोड़ा सी प्लेजिंग भी है बट चलेगा। 2450 का आज 52 वीक हाई लगाया है, 10 की फेस वैल्यू है, अच्छा शेयर नजर आता है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ठीक ठाक है, ठीक है। और यहाँ पर हम बात करें ईयरली बेसिस, यहाँ पर कंपनी के रिजल्ट आए, रिजल्ट भी देखोगे तो कंपनी के अच्छे खासे रिजल्ट आते हुए दिखाई दे रहे हैं ईयरली बेसिस पे। कंपनी का मार्जिन थोड़ा सा जरूर कम होता हुआ नजर आया है, ओके, बट प्रॉफिट में किसी तरीके की कमी नहीं है, नेट प्रॉफिट में, ओके। यहाँ पर कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट में किसी तरीके की कमी का कमी नहीं है।
मुझे लगता है अभी बुल मार्केट है तो ऑब्वियस सी बात है कुछ भी हो सकता है, शेयर भाग सकता है और भी ज़्यादा भाग सकता है, बट शायद एक आध क्वार्टर अगर ढीला ढाला इसके आ सकते हैं और उसके बाद जब ये भागना शुरू करेगा तो शायद ये एक अच्छे लेवल पे जाएगा। उसकी बात हम चार्ट पे करेंगे जब यहाँ पर जाएंगे तो। ईयरली बेसिस पे कंपनी का परफॉर्मेंस ठीक ठाक नजर आता है स्मॉल कैप के हिसाब से, जहां पर कंपनी बीच में घाटा और थोड़ा सा ही प्रॉफिट कर रही थी वो सौ सौ करोड़ का प्रॉफिट दिखा रही है। रिजर्व से कंपनी का बोरोइंग भी साथ साथ बढ़ रही है और साथ में वर्किंग प्रोग्रेस में 63 करोड़ रुपीस लगा रखे हैं। जब ये काम खत्म हो जाएगा दोबारा यहाँ पर रेवेन्यू वगैरह सब इंक्रीज होगी। कंपनी का कैश भी पड़ा हुआ है, कंपनी का इन्वेस्टमेंट भी है, पॉजिटिव कैश फ्लो है, ये सारी चीज़ें क्या है, अच्छी चीज़ है। इसके अलावा प्रमोटर्स यहाँ पर अपनी हिस्सेदारी बेच रहे हैं, यहाँ पर देख सकते हैं 50% से 39 आ गए हैं। ओके, और साथ में एफ आईज की बात करें, एफ आईज ने पिछले एक दो क्वार्टर से अपनी हिस्सेदारी यहाँ पर बढ़ाते हुए नजर आए हैं, अच्छी बात है। इस क्वार्टर में ही अच्छी हिस्सेदारी बढ़ाई है। डी आई आईज ने भी यहाँ पर अच्छी हिस्सेदारी यहाँ पर थोड़ी सी बढ़ाते हुए नजर आए हैं और पब्लिक की हिस्सेदारी भी बढ़ती हुई नजर आ रही है। पर पब्लिक में कुछ नाम है, ओके, जैसे कि प्लूटस यहाँ पर वेल्थ मैनेजमेंट एलएलपी, तो यहाँ पर आप देखोगे 4.23% की यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न शेयर इन्होंने लेके रख ली है। तो अच्छा चीज़ें यहाँ पर नजर आती हुई दिखाई दे रही है। इस वजह से आप देख रहे होगे शेयर प्राइस यहाँ पर भागता हुआ भी नजर आ रहा है। प्रमोटर्स ने अच्छी खासी यहाँ पर सेल भी किया है, इस चीज़ को हमें भूलना नहीं है। बट प्रमोटर्स ने सेल किया तो शेयर बेकार है, इस चीज़ को भी हमें मानना नहीं है। चीज़ें बेचने के बाद भी भागती है, खरीदने के बाद भी भागती है। वो डिपेंड करता है मार्केट की कंडीशंस पे, वो डिपेंड करता है कि शेयर किस तरीके से किस माहौल में यहाँ पर काम कर रहा है। अब बात करते हैं MTAR Technology के चार्ट से रिलेटेड, बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो, चीज़ों को सीखो। सीखने के लिए वीडियोस बना रखी है, ओके, इन नंबरों पे नोट करोगे तो यहाँ पर बेसिक्स टू एडवांस पूरा यहाँ पर कोर्स है, as well as WhatsApp group है, WhatsApp group में ऐड हुई है, यहाँ पर ये पूरा कोर्स करिए, सीखिए, चीज़ों अपने आप आपको समझ में आ जाएगी। MTAR Technology की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक अच्छी खासी तेजी हुई थी जब ये शेयर आया था, हमने भी यहाँ पर काफ़ी अच्छा प्रॉफिट इसमें अर्न किया था। इसके बाद चीज़ें गिरी, हम कुछ ऑलरेडी ऊपर के लेवल पे निकल गए थे। आ, यहाँ पर हम देखें एक कंसोलिडेशन के बाद दोबारा यहाँ पर बाई किया था, जब मैंने आपको आ, आ, आपको शायद बताया हो, यहाँ पर नहीं बताया हो, यहाँ पर तो वीडियो मैंने बनाई है जब ब्रेकआउट हुआ था या ब्रेकआउट से पहले, बट यहाँ पर हमने क्लाइंट को डेफिनेटली यहाँ पर 1100 और 900 रुपये के भाव से ही 1100 के आसपास यहाँ पर शेयर को खरीदा था और थोड़ा बहुत प्रॉफिट लेके हम यहाँ पर निकले भी थे। बात करें यहाँ पर शेयर की तो यहाँ पर देखिए आज के दिन में just because of news share को भगाया गया, चीजें नीचे आती हुई दिखाई दी, ठीक है। इसमें ये बात करें बेस से निकला है, ये अच्छी बात है, ठीक है। तेजी कहाँ पर होगी, तेजी यहाँ पर, और लेने का क्राइटेरिया क्या है, लेने का क्राइटेरिया है थोड़ा महंगा लो बट अच्छा लो और कम रिस्क के साथ लो, ठीक है। और एक दो क्वार्टर के रिजल्ट जैसे कि मैं बात कर रहा हूँ, मुझे लगता है यहाँ पर थोड़ा ढीले ढाले आ सकते हैं और अगर ऐसा हुआ शेयर प्राइस यहाँ पर गिर भी सकता है, बट मार्केट अपसाइड में है, ठीक है, तो शायद उसे इग्नोर करके यहाँ पर शेयर और भागता हुआ नजर आए, जैसे कि प्रमोटर की सेलिंग को इग्नोर करके शेयर अभी भी भागता हुआ नजर आ रहा है, तो वो सारी चीजें हमें देखनी होगी। बट यहाँ पर बात करें शेयर प्राइस कब भागेगा, तो जब शेयर प्राइस यहाँ पर छब्बीस सौ का लेवल निकालेगा, ठीक है, इस शेयर में होगी एक तेजी, ओके, और वो तेजी इसे लीड करती हुई नजर आएगी लगभग लगभग फोर थाउजेंड से लेके फाइव थाउजेंड रुपीज तक। और फिर उस टाइम शायद बोनस भी आता हुआ दिखाई दे, ये शेयर से शायद दस का फेस वैल्यू स्प्लिट भी आपको मिलता हुआ नजर आए। बट अभी मेरे हिसाब से थोड़ा सा महंगा शेयर है, चीज़ों को थोड़ा सा काम डाउन हो जाने दीजिए, चीज़ों को थोड़ा नीचे आने दीजिए, जब यहाँ पर आ जाए उस टाइम बाई करेंगे या फिर थोड़ा सा महंगा हो जाए तब बाई करेंगे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो, चीज़ों को सीखो, जितना चीज़ों को सीखोगे उतना पैसा बनाते हुए नजर आओगे। अदरवाइज कभी भी किसी भी लेवल पे आप फंसोगे और फंस के क्या करोगे, केवल मुंह ताकोगे या फिर यहाँ पर देखोगे या वीडियोस ढूंढोगे कि यहाँ पर क्या यहाँ पर कहा जा रहा है, क्या, क्या क्यों फंस गए, वो सारे फिर क्वेश्चंस आपके मन में आते हुए दिखाई देंगे और वो परिस्थिति से हर कोई गुजर चुका है, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। तो सीखिए, WhatsApp group में ऐड हुई और लाइक COMMENT SHARE करें। Thank you so much, God bless.